इस लिष्ट में मैंने ये साथ बैस्ट फोन निकाले है और मैं ये भी बताऊंगा कि इन में से किस तरह के यूजर के लिए कौन सा फोन सही है तो सबसे पहले नमबर सेवन से बात करते हैं ये फोन अंडर 30 के क्या अंडर 20 के आ रहा है और तुमको 20,000 में सिर्फ गेमिंग के लिए फोन चीए और किसी चीज से मतलब नहीं है तो आँख बंद करके ले सकते हो मैं बात कर रहा हूं Redmi K50i की जिसमें MediaTek Dimensity 8100 है जिसको हम एकदम फ्लेक्सिब प्रोसेसर मान सकते हैं मतलब इसके उपर सिर्फ डेमेंसिटी 9000 120 के में बेस्ट गेमिंग फोन है Redmi K50i नेक्स्ट अगर तुम बोलो कि तुमको एक अच्छा प्रोसेसर ही नहीं बलकि एक AMOLED डिस्पले भी चाहिए और पूरा फ्लेक्सिब एक्स्पिरेंस चाहिए तीन फोन है यहाँ पर पोको F4 21999, Realme GT Neo 3T 22999 और IQ Neo6 अल्मोस्ट 24999 और इन तीनों में Snapdragon 870 है तीनों ही performance को टार्गेट करते हैं यानि की gaming को टार्गेट करते हैं मैं बोलूँगा Go with IQ Neo6 प्रोसेसर के साथ साथ इसका camera भी काफी अच्छा है अगर तुमको वीडियो बनाने के लिए या सिर्फ content create करने के लिए iPhone चाहिए और LCD डिस्प्ले और चोटी बैटरी से काम चला सकते हो तो iPhone 11 I think under 13K या under 27K भी मिल सकता है You can go with this लेकिन मैं कहूंगा कि overall एक अच्छा experience चाहिए और सिर्फ एक iPhone ही चाहिए तो दस बार आजार ज्यादा मिला लो Go with iPhone 12 Next इस लिस्ट के last दो फोन Nothing Phone 1 और Pixel 6 है ये gamers को target नहीं करते Nothing Phone 1 डिजाइन और Pixel 6 है stock Android ये दोनों clean से UI वाले फोन है जो इन दोनों में से एक फोन लेगा उसे definitely पता होगा कि वो क्यों ले रहा है मुझे इन में से एक चुनना हो तो Nothing Phone 1 तो यही थे अभी के लिए टॉप 7 फोन अंडर 13K अगर मुझे अपने लिए लेना होगा तो मेबी IQ Neo 6 या Realme GT Neo 3T लेकिन तो इतना ही था इस वीडियो में मैं मिलता हूँ तुमसे अगली वीडियो में